हेलो फेंड्स तो आज हम बात करने वाले हैं Stranger Things Season 3 की एंडिंग एक्स्पेंड के बारे में क्योंकि इस सीजन ने हमें थोड़ा कंफ्यूस सकर दिया है कि एक्च्वल में इस सीजन के एंड के एपिसोड में हुआ क्या यानि आप जो कोई भी डीटेल में आपको यहां पर दूँगा वो सारी के सारी स्पोईलर से भरी हुई है इन फैक्ट ये वीडियो पूरी के पूरी स्पोईलर है वेल तो सीजन 2 के एंड में हमने देखा था कि 11 ने अपसाइड डाउन के डोर को बन कर दिया है और सिच्वेशन पूरी तरीके से सॉल्व हो गई है लेकिन अब सीजन 3 में काफी ज़्यादा प्रॉब्लम भी क्रियेट हुई है जैसे कि 11 ने अपनी पावर्स को खो दिया और दूसरी तरफ होपर भी मर गया है और सबसे बड़ा चिंता का विश है कि अब सीजन 4 में हमें अलग क्या दिखाया जाएगा वेल तो सबसे पहले बात कर लेते हैं 11 की पावर्स के बारे में नहीं आये है क्योंकि हमने सीजन 3 के पूरे के पूरे एपिसोड में देखा कि 11 ने अपनी पावर्स को हच से जादा यूज किया जिसकी चिंता खुद अब माइक को भी थी लेकिन अब माइक 11 की पावर्स को लेकर बहुत ही जादा confident है कि उसकी पावर्स फिर से वापस आ जाएगी बस उसे wait करना है लेकिन कुछ theories की बात करें तो इस series के fan का कहना ये है कि 11 की पावर्स Mind Slayer की वज़े से गई है कि किस तरीके से स्टार कोट मॉल में 11 ने पूरी के पूरी कार्स को उठा कर उन रश्यन के उपर फेक दिया यानि उस टाइम पर भी 11 के पावर्स थी जहां पर 11 ने अपनी पावर्स को फिर से काफी जादा यूज किया और इसके पहले वाले एपिसोड यानि एपिसोड नमबर 7 में भी 11 सीधे सीधे भिड़ गई Mind Slayer से और उस टाइम पर भी 11 की पावर्स कितनी जादा यूज हुई हमने वो चीज अपनी आँखों से देखी और दूसी तरफ उसने अपने पिता हॉपर को भी खो दिया जिन से वो बहुत ही जादा प्यार करती थी और अब दोनों ही चीजे लेवन के करीब नहीं तो शायद ये चीज कही ना कहीं 11 के पावर्स को वो कहते हैं ना चार्ज होने से थोड़ा रोक रही है तो शायद हो सकता है कि जब 11 को ये पता चल जाए कि आक्चेर में इसको पीता हॉपर जिन्दा है तो शायद ये खबर लेवन के पावर्स को फिर से चार्ज करने में मदद करें वेल तो अब आजाते है हॉपर पर जहाँ पर हॉपर और जॉसी को ये जिमेदार भी गई थी कि वो लोग टाइम पर मशीन को बन करकर या फिर उससे डिस्ट्रॉय करकर अपसाइड डाउन के गेट को बन कर देगे बट वहाँ पर पहुचने के बाद सिच्वेशन पूरी तर 3 को सिर्फ़ सिर्फ लेवन पर ही फोकस करकर बनाया गया था क्योंकि ये जंग सिधे-सिधे माइन स्लेयर और लेवन के बीच थी क्योंकि लास्ट टाइम जब सीजन 2 के इंड में लेवन ने गेट बन किया था तो उस टाइम शैडो मॉन्स्टर ने सीधे-सिधे लेवन को गेट बंद करते हुए देखा था जिसका ऐसास उसे बिली की नजरों से हुआ इसलिए इस पूरे के पूरे सीजन में माइन स्लेयर ने प्रिपेरेशन की ताकि इस बार जब उसका सामना 11 से हो तो 11 उसे कोई भी एंगल से हराना पाए और सीजन 3 के एंड में कुछ वैसा ही हो लेकिन जॉसी ने यहाँ पर हॉपर के कहने पर अपसाइड डाउन के गेट को बंद करने के लिए उस मशीन को डिस्ट्रॉय कर दिया जिसके चलते हॉपर भी वहां मारा गया और इस इंसिडेंस को पूरे के पूरे तीन महीने हो गए लेकिन देखा जाए तो जिस तरीकी की मौत हॉपर की दिखाई गई है आई मीन हॉपर की डेड बॉड़ी वहाँ पर मिली नहीं यहां तक कि हॉपर को दूसरे रशीन साइंटिस की तरहा लास्ट होते हुए भी दिखाया नहीं गया जिसकी खुली खुली इंडिकेशन है कि हॉपर अब भी जिन्दा है तो चलिए सबसे पहले गैस यह करते है कि हॉपर इतनी बुरी सिच्वेशन से बचकर कैसे निकला वैल तो जिस टाइम पर जौसी ने उस मशीन को शटडाउन किया था तो उस टाइम पर स्क्रिन को कुछ टाइम के लिए ब्लैक कर दिया गया था तो शायद हो सकता है कि यह वो टाइम ह हॉपर को बचाने में कामियाब हुई है या फिर ऐसा भी हो सकता है कि जिस एंगल से हमें ये मशीन दिखाए गई है जहां पर उस टाइम पर हॉपर खड़ा है तो वही पर हमें एक स्टेयर्स भी नजर आती है तो शायद हो सकता है कि इसी की मदद से हॉपर इस सिच्वेश हो सकते है एक ये कि हॉपर नहीं चाहता कि वो अभी अपने परिवार वालों के सामने आए जब तक उसे ये नहीं पता चल जाता कैसे और कितने गेट्स है जिने बंद करना बहुत ही जादा इंपॉर्टन्ट है या एक अलगी मिशन या फिर ऐसा भी हो सकता है कि हॉपर उस स्टेर्स की मदद से सीधे अपसाइड डाउन की दुनिया में पहुच गया जिस वज़े से वो यहां से कहीं और टेलिपोर्ट हो गया यानि सीधे रशिया के काम चटका बेसिस में जिसकी शुरुवात इस सीजन के स्टार्ट से की गई और खतम भी इसी लोकेशन को दिखा नहीं गई बस सीजन 3 के एंड के पोस्ट पेडिट सिन में रशिया की एक लोकेशन दिखाई गई जिस लोकेशन पर हमें अपसाइड डाउन का गेट नहीं बलके डैमी गॉर्गन दिखाया गया जिसे वहां पर किसी टेस्ट सबजेक्ट लिए रखा गया है और डैमी गॉर को शिफ्ट इसी पोर्टल की मदद से किया जा रहा था लेकिन अब उस पोर्टल में सीधे सीधे होपर फस गया है और इसलिए सीजन एंड के उस पोस्ट करडिट सिन में दिया अमेरिकन का जिकर भी हुआ और पूरे के पूरे सीजन 3 के एपिसोड में अगर रशियं ने किस अमेरिकन कहा है तो वो सिर्फ और सिर्फ हो रहा था तो होपर ने उस गेट को बंद होते हुए देखा था और उस टाइम पर ही हौपर के दिमाग की बती जली होगी कि वो यहां से सीधे जम करकर उस गेट के अंदर पहुच जाए क्योंकि यही एक वो रास्ता है जिसके कार गेट को देख लिया जिसकी मदद से वो उस गेट से निकलने में कामियाब हुआ फिक लेवन की ही तरह जहां पर लेवन भी अफ़सौटे से गेट में से ही बाहर निकली थी लेकिन विल अपने टाउन की जगा सीधे रशिया पहुच गया क्योंके सीजन 3 के स्टार्ट में ह हमने देखा था कि रशियन्स के हाथ भी कुछ ऐसा ही फॉर्मिला लगा है जिस फॉर्मिले से वो लोग अपसाइड डाउन के गेट को खोल सकते हैं लेकिन एक साल पहले वो लोग इस एक्सपेरिमेंट में फेल हो रहे थे बट एक साल बाद उन्हें कोई ना कोई क्लू मिल ग है यानि हो सकता है कि इसके सीजन फॉर में इस बार टाइम के साथ भी छेड़ चाड़ की जाए जिससे ये शो बहुत ही ज्यादा इंटरस्टिंग हो जाएगा कैसे तो उसकी भी थोड़ी डिटेल में बात कर लेते हैं वेल हमें सीजन वन और सीजन टू में कुछ इंटरस् रीजन के वज़े से लाए गया था क्योंकि उस टाइम पर इस M के अल्टर एक्सपेरिमेंट के इंचार्ज और कोई नहीं डॉक्टर मार्टिन थे तो इसके जादा चांसे है कि कहीं न कहीं लेवन की मॉम और डॉक्टर मार्टिन के बीच कुछ ना कुछ चल रहा होगा क्य ऐसा नहीं है कि इस एक्सपेरिमेंट में सभी के सभी बच्चे जिन्दा होगे इनमें से कुछ मारे गए होगे और कुछ अभी बच्चे होगे यानि सीजन 4 में हमें सुपर हीरो वाली सिच्वेशन देखने मिल सकती है जहाँ पर ये सभी के सभी बच्चे मिलकर डाउन का वो गेट टूचर में कोई और भी ना खोल पाए इसलिए अगर SMA सीजन 4 में टाइम ट्रेबलिंग को इंट्रिड्यूस करवाय जाएगा तो सीजन 4 बहुती जादा इंट्रेस्टिंग हो जाएगा एक हिसाब से हमें पूरी की पूरी ओर्जिन मिल जाएगी वो लोग उस पावर से कुछ भी कर सकते थे यानि सिंपली कहा जाए तो एक पावरफुल स्टेट जो कि उस टाइम पर उनाइटिट स्टेट बन गया था इतना बुरा दिखाया गया कि लोग इस कैरेक्टर से हेट कर रहे थे और सीजन 3 के एंड में ये कैरेक्टर सभी को काफी जादा पसंद आ गया क्योंकि इस कैरेक्टर को एक पॉफेक एंड दिया गया जहां पर मरने से पहले बिली ने हीरो की तरह लेवन को बचाया क्योंकि उस टाइम पर लेवन बिली को उसके अच्छे पास को याद दिलाने में उसकी मदद करती है जिससे हमें ये भी पता चलता है कि माइंड स्लेर का कंट्रोल किस तरीके से लोगों के दिमाग से हटाया जा सकता है और उस टाइम पर लेवन ने भी इस सिच्वेशन को अच्छी तरीके से यूज किया और बिली के पास में भी हमें ये दिखाया गया कि किस तरीके से बच्पन में बिली के पिता उसे अब्यूस करते थे जिसका घुसा बिली निकालने के लिए अपने घर से बाहर जाता था क्योंके घर के अंदर बिली अपने घुसे को निकाल नहीं पाता था इसलिए बिली का करेक्टर सीजन 2 में इतना ज़ादा रूट था लेकिन अब सीजन 3 में सिच्वेशन पूरी तरीके से बदल गई और गौर करने वाली बात ये भी थी कि जब माइंड स्लेयर ने सभी की सभी लोगों को मेल्ट करकर खुद को बनाया तो उसने उस टाइम पर बिली को ही क्यू छोड़ दिया वेल तो उसका रीजन ये हो सकता है कि बिली माइंड स्लेयर का सबसे पहला होस था यूमेन फॉर्म में क्योंकि सीजन 2 में जब बिल की बॉड़ी से माइंड स्लेयर को निकाला गया था तो उस टाइम पर माइंड स्लेयर हौकिन्स में ही कहीं जाकर फस गया था की बॉड़ी को वीक करने के लिए उन्हें काफी सारे क्यमिकल्स खिलाए जिसके वज़े से इंसानों की बॉड़ी जब माइंड स्लेयर के करीब पहुची तो उन सभी लोगों को मेल्ट होने में ज्यादा टाइम नहीं लगा और इस फाइनल सीजन के एपिसोड के एंड में हम होपर की डेड बॉड़ी और अगर आपको अभी भी ये डाउट है कि रश्यन्स ने ऐसा क्यों किया तो सीजन टू में डॉक्टर ओवन नी ये बात जॉनथन और नैंसी से कही थी जगर इसकी इन्फोर्मेशन बाहर के दूसरे देशों में लगती है तो वो लोग इस एक्स सौंग चल रहा था जिस सौंग का नाम है हीरोस जिसे पीटर गेविल ने गाया था और इस सौंग को हमने इसके पहले स्ट्रेंजर थिंस के सीजन वन में सुना था उस टाइम पर तब होपर को विल की डेड बॉड़ी मिली थी जिसके बाद होपर ने ये भी पता कर लिया थ विल की डेड बॉड़ी एक्श्वल्में एक डेड बॉड़ी है यानि विल अब भी जिंदा है जिसे सीजन वन में बचाया गया और अब ऐसा ही कुछ इस सौंग के जरीए हमें सीजन 3 में भी हिंड दिया गया है कि हौपर जिन थी सारी के सारी का हल जो मुझे लगता है मैं Thanksgiving के टाइम पर एक बार फिर से साथ होगे जिससे हमें ये हिंट मिल जाता है कि Season 4 जादा तर तो Thanksgiving के टाइम पर ही based होगा यानि Christmas में बहुत ही जादा मज़ा आएगा और स्टाइम पर हमें Justin और Suzy के बीच की chemistry भी दिखाई जाएगी कि अक्चल में ये दोनों मिलेगे भी या नहीं और अगर कुछ rumor की बात की जाए तो कहा ये जा रहा है कि Season 4 के production को इसी साल October में शुरू किया जाएगा क्योंकि जिस तरीके का response Season 3 को मिला है वो बहुत थी जादा mind blowing है और जल्दी अगर इसके Season 4 के production को शुरू नहीं किया गया तो फिर शायद कोई ना कोई problem हो सकती है क्योंकि लोग अब Stranger Things की series को आगे बढ़ता हुआ देखना चाते है और सी के चलते Season 3 के end में Christmas का hint दिया गया है जिसके according अगर अंदाजा लगाया जाए तो next year 2020 के Christmas में हमें Season 4 देखने मिल सकता है जो इस टाइम पर Thanksgiving के लिए एक सबसे अच्छा present होगा जो Stranger Things के fans को मिलेगा वेल तौब आइथिंग बस इस वीडियो में इतना ही आपकी क्या रहा है इस ending explain को लेकर उस बारे में मुझे comment करकर जबरू बताईएगा और अगर आपको मेरी ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आईए तो मेरे इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलियेगा ताकि मैं इस चैनल पर जब भी को नही वीडियो अपलोड करूँ आपको इसकी notification सबसे पहले मिले और अगर आप इस series से related या फिर कोई और दूसरी movie से related मुझसे कोई question पूछना चाते हैं तो सीधे आजाएए मेरे Instagram account पर जहाँ पर मैं ये कोशिश करता हूँ कि आपके सभी के सभी DM के जवाब मैं time पर दे पाओ आला कि आपको वहाँ पर जवाब थोड़े लेट मिलेगे लेकिन ये पका है कि आपको वहाँ पर आपके सभालों के जवाब मैं देने की 100% कोशिश करूँगा और इस channel के अलावा मेरे दो और चैनल हैं एक है The Movie Stock Show और दूसरा Movie Stock Movie Explain जहाँ पर मैं हॉलिवूड और कुछ बॉलिवूड फिल्मों की explanation करता हूँ खैर तो अब मिलते हैं आप से अगले वीडियो में Till then, Bye